Hello everyone, welcome back to Namaste Canada. मैं हूं नीरज। अभी की जो वीडियो है ये World Affairs यूट्यूब चैनल से है और काफी इंटरेस्टिंग वीडियो है। इसका टाइटल है Pakistan is now the fourth largest borrower of IMF, USA played key role to save Pakistan. मैं बहुत देर से बोल रहा था कि Pakistan को आईएमएफ का लोन मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा। तो देखते हैं ये वीडियो, साथ साथ अपने कमेंट्स आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। तो let's start this video.
नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। नाउ यहाँ पे आप लोग ठीक पढ़ रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है Pakistan को एक आर्थिक संकट से बचाने के लिए। हाल ही में आपने सुना होगा कि Pakistan के साथ आईएमएफ की एक डील तय हो चुकी है। तीन बिलियन डॉलर्स Pakistan को मिल जाएंगे अंडर आईएमएफ पैकेज, और ये सब करने में यूएसए ने एक की रोल निभाया है। और उसके अलावा अब सिंस Pakistan को एडिशनल थ्री बिलियन डॉलर्स का और लोन मिल जाएगा फ्रॉम आईएमएफ, तो जो अब Pakistan का टोटल कर्ज है ना आईएमएफ को, सिर्फ आईएमएफ की बात कर रहा हूं यहां पर, इससे Pakistan आईएमएफ का चौथा सबसे बड़ा कर्जदार देश बन चुका है। इसका मतलब यह भी है कि Pakistan के ऊपर भी कई देश हैं जिनके और भी बहुत ज़्यादा बड़े आईएमएफ पैकेजेस चल रहे हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि since Pakistan fourth biggest debtor बन चुका है आईएमएफ का, इसका मतलब क्या है, बाकी कंट्रीज कौन-कौन सी है, बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने दुनिया भर में एक एग्जाम्पल सेट किया है अपनी सारी सुपर मार्केट्स में प्लास्टिक बैग्स बंद करके। जी हाँ, हर टाइप के प्लास्टिक बैग्स अब इस कंट्री की सुपर मार्केट्स में बैन कर दिए गए हैं। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, इंडिया, जापान, न्यूजीलैंड या फिर जर्मनी। इस पर रिसेंटली बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे। comment सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। Now usually आप देखोगे जब भी एक देश आईएमएफ की तरफ बढ़ता है ना, तो उस कंट्री का स्टॉक मार्केट क्रैश करना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि आईएमएफ लिटरली आप कह लीजिए एक इकोनॉमिक हॉस्पिटल है। जब एक देश को कहीं और से कर्ज नहीं मिल रहा होता तब वो जाता है एक आईएमएफ प्रोग्राम के पास। मगर Pakistan के केस में उल्टा हुआ है। जैसे ही Pakistan का आईएमएफ पैकेज अप्रूव हो गया ना, Pakistan की स्टॉक मार्केट में एक अपटिक देखा गया। पंद्रह महीनों से जो इनकी स्टॉक मार्केट लगातार गिर रही थी, वहां पे सडनली एक अपस्विंग आ गया। अब अगेन मैं यहां पर आपको बता दूं, इसका रीजन सिंपली ये है कि Pakistan को आईएमएफ के एडिशनल लोन की आवश्यकता होगी। ये बात सबको पता थी दो तीन साल से, मगर ये लोन मिलेगा नहीं मिलेगा, किन शर्तों पे मिलेगा, इसके बारे में एक आप कह लीजिए मिस्ट्री बनी हुई थी कि आईएमएफ का लोन Pakistan को एंड में मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। बट अब ये बात कंफर्म हो चुकी है कि ना सिर्फ Pakistan को लोन मिला है, अब इतना कर्ज Pakistan ने आईएमएफ से ले लिया है कि आईएमएफ का चौथा सबसे बड़ा कर्जदार देश बन चुका है Pakistan. अब यहां पे आप कहोगे वेट, Pakistan के भी ऊपर कंट्रीज हैं, तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल।
यहाँ पे आप देख पाओगे, देखो Pakistan का जो टोटल अब कर्ज है ये पहले सेवन बिलियन डॉलर्स के आसपास था, अब इसमें तीन बिलियन डॉलर्स और ऐड हो गए हैं आईएमएफ के, तो टोटल कर्जा Pakistan पे अब हो चुका है 10.4 बिलियन डॉलर्स। जी हाँ, यहाँ पे ये बात समझने वाली है, ऐसा नहीं है कि आईएमएफ ने पहले Pakistan को पैसा नहीं दिया था। इससे पहले 2014 में आईएमएफ ने Pakistan को एक प्रोग्राम के अंडर बिलियंस ऑफ डॉलर्स दिए थे। अब उसके ऊपर एक और इनका नया प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है। मगर इस 10 बिलियन डॉलर्स के कर्ज के साथ भी Pakistan की रैंक है फोर्थ, क्योंकि नंबर वन पे है the king of debt Argentina. इस कंट्री के बारे में मैंने एक वीडियो बनाई थी एक महीने पहले, आपको बताया था कि अर्जेंटीना को लिटरली वर्ल्ड मीडिया कहता है द कंट्री ऑफ बेगर्स। जिस तरीके से अर्जेंटीना की इकोनॉमी पिछले कुछ सालों में गिरी है, शायद ही किसी कंट्री की गिरी होगी। आज भी आप देख लीजिए वहां पर लगातार भिखारियों की संख्या बढ़ती जा रही है। और आईएमएफ का जो टोटल कर्जा है अर्जेंटीना पर ये 46 बिलियन डॉलर्स है। फिर इजिप्ट आपको मिलेगा सेकंड नंबर पे। जी हाँ, इजिप्ट। इजिप्ट पर आईएमएफ का 18 बिलियन डॉलर्स का कर्ज है। फिर यूक्रेन देश आपको मिलेगा। जी हाँ, यूक्रेन की आर्थिक हालत बहुत ज़्यादा कमजोर है, इनका भी एक आईएमएफ प्रोग्राम चल रहा है और यूक्रेन को आईएमएफ ने दिए हैं टोटल 12 बिलियन डॉलर्स। मगर मैं आपको ये बता दूं, जिस तरीके से Pakistan आगे बढ़ रहा है, मोस्ट प्रोबेबली ये यूक्रेन को बीट कर देंगे और आईएमएफ का बहुत ही जल्द तीसरा सबसे बड़ा कर्जदार बन जाएगा Pakistan. ना यहां पर मुझको एक बात ऐड करनी पड़ेगी कि आईएमएफ के कर्ज की ना एक बहुत ही अच्छी बात तो मैं ये कहूंगा कि इंटरेस्ट रेट बहुत कम होता है। खराब बातें भी आपको भी बताऊंगा, मगर आप लोन अगर उठाते हो बॉन्ड मार्केट से, Pakistan जैसा देश ओपन मार्केट में जाता है, कहता है हमको कर्ज दे दो, तो हर कोई कहेगा Pakistan को कि अपने बॉन्ड के बदले हमें एनुअली जो बॉन्ड का यील्ड है, इंटरेस्ट रेट जो तुम वापस दोगे हमको, वो तुम टेन परसेंट से लेकर पंद्रह परसेंट के आसपास दो, बहुत ज़्यादा हाई है। चाइना भी Pakistan को ये कहता है कि सेवन परसेंट के आसपास हम चार्ज करेंगे, जबकि आईएमएफ का लोन Pakistan को मिल जाता है 3.2 परसेंट का। जो अभी लेटेस्ट लोन है ये 3.2 परसेंट का मिला हुआ है। इससे पहले का जो इनका लोन चल रहा था ये 2 परसेंट का है। और अगर आप इंटरेस्ट को देखकर कह रहे हैं कि वाह आईएमएफ से बढ़िया तो कुछ है ही नहीं, सब लोग फिर आईएमएफ का लोन ही क्यों नहीं लेते? देखिए, पहली बात तो आईएमएफ बहुत ही मुश्किल से लोन बांटता है, बहुत स्क्रूटनी के बाद, और उसके बाद देखिए आईएमएफ ने बहुत ज़्यादा कड़ी शर्तों में Pakistan को लोन दिया है। इसमें से दो ऐसी शर्तें हैं जो डायरेक्टली Pakistan की जनता को हिट करेगी। पहली बात तो देखिए आईएमएफ ने ये मनवा ली है Pakistan से कि Pakistan जो सब्सिडी देता है अपने लोगों को इलेक्ट्रिसिटी बिल में, वो सब्सिडी Pakistan को खत्म करनी होगी। Pakistan में आप देखो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हैं हैवीली सब्सिडाइज होते हैं, तो जैसे ही ये खत्म होगा इनकी मिडिल क्लास पर एक हैवी बर्डन आ जाएगा, बहुत ज्यादा हैवी इलेक्ट्रिसिटी बिल्स इनके आया करेंगे। नाउ ये अनाउंसमेंट ये लोग इलेक्शन से पहले करेंगे, बात करेंगे, ये देखना होगा। फिर दूसरी बात यहाँ पर ये आती है कि Pakistan की सरकार को अब ये कह दिया गया है कि अपने जो बंदरगाह हैं, अपने एयरपोर्ट, अपनी ज़मीनें, हाईवे वगैरह या तो बेचना स्टार्ट कर दो या फिर इनको 10, 20 या फिर इवन 50 साल के लिए लीज पर भी दे दो। आप लोग जान के हैरान होंगे कि आज के समय Pakistan की कैपिटल में जो इनका मेन एयरपोर्ट है इस्लामाबाद एयरपोर्ट, ये भी बहुत ही जल्द लीज पर चढ़ जाएगा। मतलब कोई देश या फिर कोई कंपनी इस एयरपोर्ट को ओन करेगी और उसके बदले हर साल वो Pakistan को पेमेंट करेंगे। यहाँ पे आप देख पाओगे Islamabad has decided to lease out first phase of the new Islamabad International Airport to international investors. Now अब ये जो इन्वेस्टर्स हैं मोस्ट प्रॉब्ली चाइना के ही होंगे। और अब होगा बेसिकली क्या कि आईएमएफ के प्रोग्राम के बहाने चाइना और बहुत सारी इंपॉर्टेंट जो लोकेशंस है Pakistan की, इनके एयरपोर्ट, इनके बेसिस, इन पर अपना कंट्रोल एक्सटेंड कर लेगा। लिटरली आप कह लीजिए जो Pakistan का एक आखिरी धक्का लगना था टुवर्ड्स चाइना, ये अब कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आप सोच रहे हैं वेट, आईएमएफ ने टोटल Pakistan को 10 बिलियन डॉलर्स दे रखी है, तो अभी भी इनको उसके बियॉन्ड भी अपने लोगों की सब्सिडी कम करनी पड़ेगी, अपने जो एसेट्स हैं ये बेचने पड़ेंगे। तो इसका आंसर है हाँ। Pakistan को देखिए आने वाले तीन सालों में 77 बिलियन डॉलर्स लौटाने हैं। और इसी साल आप देखोगे, ये तो खैर तीन साल की मैंने बात करी है, इसी साल आप देखोगे Pakistan को 22 बिलियन डॉलर्स वापस करने होंगे। इनका फॉरेक्स रिजर्व अभी 9 बिलियन डॉलर्स के आसपास है। आईएमएफ इनको अगर मान लो 5-6 बिलियन डॉलर्स और भी एक्स्ट्रा दे देना, तब भी इस अमाउंट के ये लोग आसपास नहीं जाएंगे। तो इन दी एंड वही होगा जो मैंने आपको कहा था, ये देश अब बिकना शुरू हो जाएगा। अब हम बेसिकली एक ऐसे फेज में आ गए हैं जब Pakistan लिटरली इनके जो भी इंपॉर्टेंट एसेट्स हैं वगैरह सब ओपनली या तो लीज आउट होंगे या बिकेंगे। बट इस सब के बावजूद बहुत सारी जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं वो ओपनली कह रही हैं कि अभी भी Pakistan के डिफॉल्ट का जो रिस्क है कि Pakistan दिवालिया हो सकता है, ये रिस्क अभी भी बना हुआ है। और ये रिस्क सिर्फ Pakistan का नहीं है। यूएन ने कुछ महीने पहले ये कहा था कि टोटल 50 गरीब देश है दुनिया भर में जो बिल्कुल बैंक्रप्सी की कगार पे है। जहां तक मैं देख पा रहा हूं ना, हम लोग एक ग्लोबल डेट क्राइसिस के बिल्कुल किनारे पे हैं और जैसे ही ये क्राइसिस शुरू होगा कोई बड़ी बात नहीं है, दुनिया की एक बड़ी आबादी एब्सोल्युटली बैंकरप्ट हो जाए। एटलीस्ट इनकी जो सरकारें हैं, जो इनकी कंट्रीज हैं, ये बिल्कुल अपने आप को दिवालिया घोषित कर ले। आज से कुछ टाइम पहले एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी जहां पर यह बताया गया था कि दुनिया में हर पांच में से एक आदमी है जो एक ऐसे देश में रहता है जो बिल्कुल एक डेट डिफॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है। तो देखो, यहां पर मैं सिंपली ये नहीं कहूंगा कि प्रॉब्लम Pakistan की है या फिर अर्जेंटीना या फिर कुछ और कंट्रीज की है। एक ग्लोबल डेट क्राइसिस शुरू हो चुका है और जब इतने सारे देश इकट्ठा डिफॉल्ट कर जाएंगे उसके बाद आप देखोगे एक असली टेस्ट शुरू होगा आईएमएफ का। एक पॉसिबिलिटी कुछ इकोनॉमिस्ट ये भी कह रहे हैं कि पॉसिबिलिटी है कि आईएमएफ को ऑल टुगेदर या तो अपग्रेड करना पड़े या फिर आईएमएफ ने कई कंट्रीज को जैसे कि इंडिया, फ्रांस, चाइना और इवन यूएस, इन सब कंट्रीज को एडिशनल पैसा डालना पड़े, क्योंकि फंडिंग की जो रिक्वायरमेंट है आने वाले समय में ये आसमान छूने वाली है। तो इवन दो Pakistan को for the time being IMF की फंडिंग मिल चुकी है, बट अभी भी मैं कहूंगा एक ग्लोबल डेट क्राइसिस बहुत ज़्यादा करीब है और ये जो टॉपिक है इन द फ्यूचर बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहेगा, तो इससे रिलेटेड कुछ अपडेट्स आती हैं तो आपके लिए मैं बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। नाउ फाइनली वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने thin plastic bags all together ban कर दिए हैं सुपरमार्केट में। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। यहाँ पे आप देख पाओगे New Zealand to become first country in the world to ban thin plastic bags at supermarket. एक बहुत ही बड़ा कदम है और पॉसिबिलिटी है कि इसके बाद कि ऑस्ट्रेलिया भी सेम स्टेप्स उठाएगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं अनअकैडमी के कोर्सेज पर फ्लैट 20% डिस्काउंट चल रहा है। फॉर एग्जांपल लेट्स से आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी के लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे एसएससी का कोर्स। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो भी प्राइसेस लिखे हैं ये आपको पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PG10 and the prices will start falling, you will be able to save a lot of money. और 6 मंथ्स का एक्स्ट्रा कोर्स भी आपको मिलेगा फ्रॉम अनअकैडमी। ये ऑफर जो है खत्म हो जाएगा। So use the code PG10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, may the gods watch over you.
वाह, तो कॉन्ग्रेचुलेशन टू पाकिस्तानीज कि आपको लोन मिल गया है। अब जो है वो लुड्डियाँ डालनी चाहिए और खुशियाँ मनानी चाहिए, क्योंकि यही अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है और जिसको कहते हैं कि फाइनल गोल यही है कि IMF से लोन सिक्योर कर लेना। और मैं कब से कह रहा हूँ कि Pakistan को किसी न किसी जगह से जो है वो फाइनेंशियल हेल्प मिल जाएगी, खास तौर से यूनाइटेड स्टेट्स की मदद से। वो वन वे और द अदर मिल ही जानी थी। तो फाइनली ये न्यूज़ आपके सामने है कि IMF का लोन Pakistan ने सिक्योर कर लिया है और उसके साथ साथ उसको बहुत सारे एवेन्यूज से और पैसा आना शुरू हो जाएगा, चाहे वो मिडल ईस्ट से हो, चाहे वो चाइना से हो या और वर्ल्ड बैंक या और कई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हो। तो ये तो आ, होना ही था। तो फाइनली कॉन्ग्रेचुलेशंस टू पाकिस्तानीज। और इसके अलावा अब मुझे लगता है शहबाज शरीफ फिर जाएगा दुनिया भर में घूमने अपना कटोरा लेके और बोलेगा कि मुझे IMF की डील मैंने सिक्योर कर ली है, अब हमारे पास जो है वो फुल क्रेडिबिलिटी है कि हम और ज़्यादा जो है लोन ले सकते हैं। और इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो तो ऑब्वियसली Pakistan के लोगों को भुगतने ही पड़ेंगे कि जो उनकी सब्सिडीज़ कटेंगी सरकार की तरफ से, जो उनको रिलीफ दी जाती है, वो सारी चीज़ें जो है वो बंद होंगी और चीज़ें जो है एक्सपेंसिव होंगी। उसके अलावा ये लोन का जो अमाउंट है 3.9 या 8% जो भी इंटरेस्ट रेट है वो स्टिल एक्सपेंसिव है, क्योंकि वो इंटरेस्ट रेट यूएस डॉलर्स के ऊपर लग रहा है। और अगर आप US dollars to Pakistani rupees convert करें तो तकरीबन दो सौ, दो ढाई सौ ज़्यादा ही होगा, I don't know exactly क्या फिगर है, लेकिन उस अमाउंट में अगर आप तीन या चार परसेंट, तीन चार परसेंट के बीच में अगर लोन लगाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा अमाउंट बन जाता है और फिर ये रेकरिंग रहता है, क्योंकि Pakistan अभी तक मुझे नहीं लगता कि जो पिछले प्रोग्राम्स इन्होंने IMF के लिए हैं उसका जो लोन है इन्होंने वापस किया है या नहीं किया। तो ये लोन जो है वो इंटरेस्ट रेट के साथ साथ इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ जाएगा मुझे लगता है लोन की प्रिंसिपल अमाउंट से, जिस तरीके के Pakistan के हालात हैं। और Pakistan को I don't know कि किस बेसिस के ऊपर आईएमएफ ने लोन दिया है, क्योंकि Pakistan की गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट ने कोई कुछ ऐसी पॉलिसीज नहीं बनाई जिससे कि वो लोन वर्दी हो सकें और लोन को रीपे करने की कैपेसिटी रख सके। तो ये मुझे एक क्लियरली पॉलिटिकल जियो पॉलिटिकल लीवरेज ही लगता है, क्योंकि बहुत देर से Pakistan आईएमएफ के पीछे पड़ा हुआ है कि हमने सारी कंडीशंस फुलफिल कर दी, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, फिर भी आप हमारा लोन सैंक्शन नहीं कर रहे। और जब ज़रूरत होती है अदरवाइज सपोर्ट करने की तो ये चाइना को सपोर्ट करते हैं और अमेरिका को जो है वो गाली देते हैं। तो जियो पॉलिटिकल लीवरेज रखने के लिए मुझे लगता है कि आईएमएफ ने ये आ, काम किया है, बट इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे वो मुझे लगता है पिछले वाले ही होंगे। जैसे आ, आ, पहले होता है कि लोन ले लिया, उसके बाद उसके बाद अपना वो रोना चालू कर दिया कि हमारे पास तो रिसोर्सेज नहीं है रीपे करने के लिए, तो हमें चाहे लोन जो है आप डेफर कर दें या हमारा लोन माफ़ कर दें। तो यही सब चीज़ें चलती रहेंगी Pakistan में, क्योंकि वहाँ पे कुछ भी ऐसा ग्राउंड के ऊपर काम नहीं किया गया जिससे जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी हो और इकोनॉमिक एक्टिविटी ऐसी हो जिससे लोन रीपेमेंट्स की तरफ जाया जाए। But anyway this has been done. और एक और कंग्रेचुलेशंस Pakistan को कि वो जो है वो फोर्थ हाईएस्ट डेप्टर हो गए हैं आईएमएफ के। और जो सबसे पहले जो पहले तीन कंट्रीज हैं उनमें अलग तरीके के क्राइसिस चल रहे हैं। अर्जेंटीना पहले ही इकोनॉमिकली बहुत बुरी सिचुएशन में है। दूसरे नंबर पे जो हमने बाकी कंट्रीज देखे, इजिप्ट, इक्वाडोर, इनके भी इकोनॉमिक क्राइसिस पहले से ही चल रहे थे, लॉन्ग इकोनॉमिक क्राइसिस थे। और यूक्रेन जो है वो वॉर रिडन कंट्री है, उसका तो इकोनॉमिक क्राइसिस समझ में आता है। लेकिन Pakistan जो इतनी इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल सिचुएशन रखता है और साथ में इतना रिसोर्सफुल कंट्री है और साथ में वो स्पिरिचुअली बहुत बढ़िया है और ये सब, उस कंट्री का मुझे समझ में नहीं आता कि आ, लोन जो है वो क्यों वो ले रहे हैं। और वैसे भी लोन तो इनके प्रिंसिपल्स के ही अगेंस्ट है, क्योंकि इंटरेस्ट तो हराम है ना, तो इस तरीके से जो लोन का कॉन्सेप्ट है वो तो इनके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के ही अगेंस्ट है, तो फिर ये लोन क्यों ले रहे हैं और उस चीजों चीजों में घुसते ही क्यों है। तो इट्स अ कॉन्ट्राडिक्टरी कंट्री जो अपनी ही बात को कॉन्ट्राडिक्ट करता है। पूरा इनका जो फंडामेंटल है वो कहता है कि हमें लोन नहीं लेना, हमें लोन के मामले में इंटरेस्ट में डील नहीं करना चाहिए क्योंकि इंटरेस्ट हराम है, ये है वो है, उस चीज़ से। लेकिन एंड ऑफ द डे अपने आप को सरवाइव करवाने के लिए लोन ही लेंगे और वो भी वहां से लेंगे, आईएमएफ से लेंगे। अब इन्होंने एक वीडियो में बहुत अच्छी बात की कि जब दुनिया में डेट क्राइसिस आएगा तो आईएमएफ में जो कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं दुनिया दुनिया के कंट्रीज करते हैं उसकी जो परसेंटेज है वो बढ़ानी पड़ेगी उस डेट क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए। अब Pakistan को ये Pakistan को ये पता है कि उसमें जो है वो ज्यूज का पैसा भी है, उसमें इंडिया का पैसा भी है, यूएस को तो खैर डेफिनेटली है, उसमें बाकी कंट्रीज का भी पैसा है, लेकिन ये गाली भी उन कंट्रीज को देंगे और वहां से पैसा भी उठाएंगे। ये होती है हद बेशर्मी की। और बिल्कुल जिसको कहते हैं कि बिना सर पैर के बात की। तो Pakistan का ये कब से चलता आ रहा है, बट एनीवे अब देखते हैं कि इस लोन को यूज़ करके Pakistan कौन सा तीर मारता है और कैसे जो है वो अपनी लोन रीपेमेंट्स की आगे आ, आ, रास्ता उसके लिए क्लियर करता है। और जहाँ तक रही बात अपने एसेट सेल करने के लिए, तो Pakistan तो हमेशा ready to sell its own assets है ही। अब एयरपोर्ट सेल कर दिया, उसके अलावा बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है या शिपिंग पोर्ट्स हैं, ग्वादर वाली पोर्ट भी I think China को सेल की गई है, ये अभी तक सेल कर रहे हैं। मुझे लगता है इसके बाद ये अपनी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट्स, फिर अपने न्यूक्लियर एसेट्स, ये सब भी सेल करके फिर अपना जो है वो कारोबार चलाएंगे। बट उम्मीद करते हैं कि ऐसा ही होता रहे और Pakistan को लोन्स जो है वो मिलते रहे, ताकि ये अपना कंट्री जो है वो गिरवी आ, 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 समय के साथ साथ रखते जाएं, ज़्यादा रखते जाएं और और ज़्यादा जो है वो आ, क्राइसिस में जाए अगर ये ऐसी ही पॉलिसीज अपनाते हैं। इनको ग्राउंड वर्क पे पॉलिसीज चेंज करनी पड़ेंगी, या तो इनको ये रेटरिक चेंज करना पड़ेगा कि ये ये कंट्रीज हमारे जो है वो स्पेसिफिक दुश्मन हैं, या फिर इनको ये करना पड़ेगा कि लोन्स लेने बंद करें और अपने इंटरनली ही फोकस करें और दुनिया के ऐसे कंट्रीज के साथ जो इनके प्रिंसिपल्स के साथ अलाइन नहीं होते उनके साथ बिल्कुल ट्रेड ना करें, बिल्कुल लोन भी ना लें उससे। तो देखते हैं कि क्या आउटकम फाइनली निकलती है और इंडिया इंडिया अपनी पॉलिसीज इस इस करंट सिनेरियो में कैसे चेंज अप करता है और दुनिया के बाकी कंट्रीज जो हैं वो कैसे जो है वो Pakistan को देखते हैं और उनका नज़रिया क्या है, ये आने वाले समय में हमें देखने को मिलेगा। तो अगर मेरे विचार आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को thumbs-up ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए हैं अभी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। आपकी फर, कोई फरमाइश है, कोई वीडियो आप चाहते हैं हमें देखनी चाहिए, वो भी comment सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। तो चलिए मिलेगी आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye.